अस्सलाम ऑडियंस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। लास्ट टाइम हमने वर्टिब्रल कॉलम की anatomy पे डिस्कशन की थी। आज हम pelvic रीजन की anatomy पे डिस्कशन करेंगे। pelvic रीजन में एक ही बोन होती है जिसको हम hip bone भी कहते हैं और ये हमारी बॉडी का वेट गेन करती है। यहाँ पे हमारे पास एक डायग्राम है जिसमें ये जो मार्क बोन है ब्लू कलर की, ये हमारी pelvic bone है। pelvic रीजन हमारी ह्यूमन बॉडी का मिडल पार्ट है जिसमें एक ही बोन है pelvic bone, जिसके सुपीरियरली एब्डोमेन का लंबर रीजन होता है और इन्फीरियरली थाई होती है और ये हमारी अपर बॉडी वेट को गेन करती है। pelvic bone को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, जिनमें सबसे पहला पार्ट ilium है जो कि ब्लेड शेप होगा और ये हमारे pelvic रीजन के अबव और दोनों साइड पे होगा। इसके बाद ischium है जो कि ilium से नीचे और बैक साइड पे होगा। बैठने के दौरान हमारी बॉडी का सारा वेट ischium कैरी करता है। इसके बाद हमारे pelvic bone का लास्ट पार्ट है जिसको हम pubis कहते हैं, जो कि ischium की फ्रंट साइड पे होगा। और ये तीनों बोन्स acetabulum पॉइंट पे जाके आपस में फ्यूज़ होती हैं और सिंगल बोन बनाती हैं जिसको हम pelvic bone कहते हैं। इसी acetabulum में femur का हेड जाके एक जॉइंट बनाता है जिसको हम हिप जॉइंट कहते हैं। pelvic रीजन में ये दोनों हिप बोन्स या pelvic bone पोस्टीरियरली सैक्रम के साथ सैक्रोइलियक जॉइंट बनाती हैं और एंटीरियरली एक मसल की हेल्प से, जिसे सिम्फिसिस Pubis कहते हैं, उसकी हेल्प से ये आपस में अटैच होती है। मेल के अंदर इलियक क्रस्ट कॉम्पैक्ट होगा और दोनों ilium के दरमियान में जो डिस्टेंस होगा वो नैरो होगा, जबकि फीमेल्स के अंदर इलियक क्रस्ट डेलिकेट होगा और दोनों इलियम्स के दरमियान डिस्टेंस वाइड होगा, जो कि फीटस को प्रेगनेंसी के दौरान एक कंफर्टेबल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है। लास्ट पे हम pelvic bone के फंक्शंस देखते हैं, जिनमें pelvic bone का सबसे पहला और मेन फंक्शन ये है कि ये हमारी अपर बॉडी वेट को गेन करता है, स्टेबलाइज करता है और इसको लोअर लिम्ब पे ट्रांसफ़र करता है। नेक्स्ट हमारी बॉडी की कुछ मूवमेंट्स हैं जिनमें सिटिंग है, स्टैंडिंग है या बाईपेडल मूवमेंट है, ये भी pelvic bone की वजह से होती है। इसके अलावा pelvic और एब्डोमेन रीजन के कुछ विजरा pelvic bone के अंदर होते हैं जिनको ये प्रोटेक्ट भी करती है बोन। लास्ट में हमारी pelvic bone का एक फंक्शन ये है कि ये मसल्स की और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की अटैचमेंट के लिए साइट्स भी प्रोवाइड करती है। अब हम pelvic bone को 3D मॉडल में देखते हैं। ये हमारी pelvic bone है जो कि दो hip bone से मिलके बनी हुई है।
इस पार्ट को हम ilium कहते हैं, जो कि अबव और दोनों साइड पे होता है। और ये ब्लेड शेप जो ऊपर का पार्ट है इसको हम इलियक क्रस्ट कहते हैं। ilium से नीचे और बैक साइड पे ये पार्ट जो है इसको हम Ischium कहते हैं। Ischium से आगे फ्रंट साइड पे ये हमारे pelvic bone का लास्ट पार्ट है जिसको हम pubis कहते हैं। हमारी दोनों hip bones anteriorly symphysis pubis की हेल्प से अटैच होंगी और पोस्टीरियरली सैक्रम बोन के साथ सैक्रोइलियक जॉइंट बनाती हैं। ये तीनों बोन्स ilium, ischium और pubis acetabulum के पॉइंट पे फ्यूज़ होती हैं, जिसमें femur का हेड आके अटैच होता है और हिप जॉइंट बनाता है। यहाँ पे हमारे pelvic रीजन की anatomy एंड होती है। हम आज के लेक्चर को यहीं पे एंड कर रहे हैं। इस लेक्चर के मुतल्लिक या इसके अलावा भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।